Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में बात करेंगे days and themes June 2022, June month के दिवस और विषय थीम के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। अभी दो दिन पहले जुलाई का days themes अपलोड किया गया था और जो भी मंथ के days and themes के वीडियो अपलोड नहीं है उन सारे वीडियोस को अपलोड किया जाएगा। और जो बाकी के current affairs से रिलेटेड वीडियो हैं, index report, defence, science, technology, national international affairs, उन सारे लास्ट सिक्स मंथ के जो भी current affairs से रिलेटेड वीडियो है उन सभी वीडियोस को थोड़े दिनों में प्रोवाइड कराया जाएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं days and themes, दिवस और विषय थीम जून 2022। तो सबसे पहले बात करेंगे एक जून को, जून फर्स्ट। एक जून को कौन सा डे होता है? सबसे पहला world milk day. World milk day होता है एक जून को। दूसरा है global day of parents. Global day of parents ये 2013 से ही ऑब्जर्व किया जा रहा है, ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स। उसके बाद जो दो जून को है इंटरनेशनल सेक्स वर्कर्स डे, ये दो जून को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर वर्ल्ड बाईसाइकिल डे, विश्व बाईसाइकिल दिवस तीन जून को ये होता है। और अभी जैसे कॉमनवेल्थ गेम्स चल रहा है तो इसमें भारत की तरफ से जो रोनाल्डो सिंह है और विश्वजीत सिंह है, ये दोनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं साइकिलिंग में। तो वर्ल्ड बाईसाइकिल डे तीन जून को ऑब्जर्व किया जाता है। International day of innocent childrens victims of aggression, तो international day of innocent childrens victims of aggression ये होता है चार जून को। पाँच जून को most important world environment day, विश्व पर्यावरण दिवस। पाँच जून को इसका थीम था only one earth. Only one earth. इस साल का जो होस्ट कंट्री था वो कौन था? स्वीडन था। हर साल अलग अलग देश होस्ट कंट्री होता है विश्व पर्यावरण दिवस का। तो इस साल स्वीडन था। स्वीडन 2022 का होस्ट कंट्री था वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के लिए। स्वीडन जिसकी राजधानी स्टॉकहोम और करेंसी है क्रोना। तो इसका थीम था ओनली वन अर्थ, विश्व पर्यावरण दिवस का। फिर छः जून को क्या होता है? वर्ल्ड पेस्ट डे, विश्व कीट दिवस। विश्व कीट दिवस होता है छः जून को। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस सात जून को यह ऑब्जर्व किया जाता है। इसका थीम था सेफर फूड बेटर हेल्थ। तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, इसका थीम था सेफर फूड बेटर हेल्थ। आठ जून को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड ओशन डे, यानी विश्व महासागर दिवस। इसका थीम था revitalisation collective action for the ocean. जो दूसरा इंपॉर्टेंट डे था आठ जून को brain tumour day, brain tumour दिवस। इसका थीम था together we are stronger, together we are stronger. तो आठ जून को दो इंपॉर्टेंट डे था, महासागर दिवस और ब्रेन ट्यूमर दिवस। नौ जून को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड एक्रेडिएशन डे, जिसका थीम था accreditation sustainability in economic growth.
फिर था इंटरनेशनल लेवल क्रॉसिंग डे, ये पहला इस बार का था। तो इंटरनेशनल लेवल क्रॉसिंग डे जो आप रेलवे फाटक होता है, लेवल क्रॉसिंग उसे कहते हैं, तो वो ऑब्जर्व किया गया 9 जून को। इंटरनेशनल लेवल क्रॉसिंग डे ये ऑब्जर्व किया गया 9 जून को। दूसरा था 12 जून को बात करते हैं world day against child labour, ये भी इंपॉर्टेंट है। बाल श्रम के खिलाफ दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 12 जून को। इसका थीम रहा universal social protection to end child labour, universal social protection to end child labour. उसके बाद 13 जून को इंटरनेशनल एल्बिनिज्म डे, इसका थीम क्या था? United in making our voice heard, united in making our voice heard. तो एल्बनिक एक जेनेटिक इनहेरिटेड डिसऑर्डर है, मतलब कि जो स्किन में किसी तरह का मेलानिन पिगमेंट्स नहीं होता है वो स्किन डिसऑर्डर होता है, एल्बिनिज्म जो डिजीज़ होता है। तो उसके लिए इंटरनेशनल एल्बिनिज्म डे ऑब्जर्व किया जाता है 13 जून को। फिर बात करते हैं वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, ये भी इंपॉर्टेंट है। विश्व रक्तदान दिवस 14 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। और इस बार का जो होस्ट कंट्री था वो था मैक्सिको। इसके लिए भी होस्ट कंट्री होते हैं हर साल, तो इस बार मैक्सिको ने होस्ट किया वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, विश्व रक्तदान दिवस 14 जून। फिर बात करते हैं 15 जून को। 15 जून को कौन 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 सा डे होता है? वर्ल्ड एल्डर अब्यूज़ डे, विश्व बुजुर्ग दुरुपयोग दिवस, जिसका थीम था कॉम्बैटिंग एल्डर अब्यूज़। दूसरा था world wind day, world wind day यानी विश्व वायु दिवस, ये किसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा, जिसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में, उसके द्वारा ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल वर्ल्ड विंड डे। फिर बात करते हैं international day of family remittance, ये होता है 16 जून को ऑब्जर्व किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस फैमिली रेमिटेंस के लिए 16 जून को। 17 जून को world day to combat desertification and drought, ये ऑब्जर्व किया जाता है 17 जून को, होस्टेड बाय स्पेन इस बार का। इसका थीम रहा rising up from drought together, rising up from drought together, यानी world day to combat desertification drought 17 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। जो दूसरा 17 जून को इंपॉर्टेंट है वो है वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे, 17 जून को वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे ऑब्जर्व किया जाता है। फिर बात करते हैं 18 जून के, तो फर्स्ट था सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे, स्थायी जठरांत्र दिवस, और दूसरा था ऑटिस्टिक प्राइड डे, ऑटिस्टिक गौरव दिवस। ऑटिज्म डिजीज से रिलेटेड ये रहता है ऑटिस्टिक गौरव दिवस। फिर बात करते हैं नाइनटीन्थ जून को international day for elimination of sexual violence in conflict, तो संघर्ष में यौन हिंसा के उन्मूलन के खिलाफ जो दिवस होता है वो होता है 19 जून को। दूसरा है 19 जून को वर्ल्ड सिकल सेल डे, तो सिकल सेल डे एक डिजीज़ होता है इनहेरिटेड, जो रेड ब्लड सेल का डिसऑर्डर होता है उसे कहते हैं सिकल सेल डिजीज डे। तो वर्ल्ड सिकल सेल डे 19 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। तीसरा है नेशनल रीडिंग डे, राष्ट्रीय वाचन दिवस, ये ऑब्जर्व किया जाता है 19 जून को। तो 19 जून को तीन इंपॉर्टेंट डे होता है। फिर बात करते हैं 20 जून को वर्ल्ड रेफ्यूजी डे, विश्व शरणार्थी दिवस, वेरी इंपॉर्टेंट। इसका थीम था the right to seek safety.
और बात करें अगर रिपोर्ट की तो U N H C R United Nation High Commissioner for Refugee, जिसका हेडक्वार्टर है जिनीवा में, जो कोलंबिया देश है वो सबसे ज़्यादा रेफ्यूजीज़ को होस्ट करता है। मतलब कोलंबिया में सबसे ज़्यादा रेफ्यूजी शरणार्थी हैं, लगभग 1.8 मिलियन। तो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे यानी विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर बात करते हैं 21 जून, वेरी इंपॉर्टेंट। पहला है इंटरनेशनल योगा डे, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। थीम क्या रहा? योगा फॉर ह्यूमैनिटी। तो अंतर्राष्ट्रीय योगा डे इसका थीम था theme for yoga for humanity. 2015 से ऑब्जर्व किया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। सभी देशों ने संयुक्त राष्ट्र में रिजोल्यूशन साइन किया था। भारत के प्रस्तावित जो भारत ने प्रस्तावित किया था कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी मनाया जाना चाहिए, तो 2015 से ऑब्जर्व किया जा रहा है। इस बार एट्थ एनिवर्सरी था इंटरनेशनल योगा डे का। दूसरा था वर्ल्ड म्यूजिक डे, विश्व संगीत दिवस, जिसका थीम था music on the intersections, music on the intersection. तीसरा था वर्ल्ड हाइड्रोग्राफिक डे यानी विश्व हाइड्रोग्राफिक दिवस, जिसका थीम था contributing to United Nation ocean decade. तीस चौथा था international day of celebration of solstice. तो चार इंपॉर्टेंट डे था 21 जून को। फिर बात करते हैं 23 जून को इंटरनेशनल ओलंपिक डे, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक डे। इसका थीम क्या रहा? Together for a peaceful world. तो सबसे पहले ओलंपिक डे कब ऑब्जर्व किया गया था? ये किया गया था 1948 में, 1948 में। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट कौन है? थॉमस बैच, थॉमस बैच। और हेडक्वार्टर कहाँ है? लुजाने, स्विट्ज़रलैंड में। स्विट्ज़रलैंड के लुजाने में इसका हेडक्वार्टर है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का। दूसरा था United Nation Public Service Day, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस। तीसरा था तेईस जून को इंटरनेशनल विडोज डे। तो ये तीन दिवस थे तेईस जून को। अगला बात करते हैं पच्चीस जून। पहला था अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ सीफरर। दूसरा था वर्ल्ड विटिलिगो डे यानी विश्व विटिलिगो डे। विटिलिगो एक लिगोडर्मा हो जिसको दूसरे नाम से कहते हैं, स्किन डिसऑर्डर डिजीज़ है। इसका थीम क्या था? Learn to live with vitiligo. तो 25 जून को दो डे था, वर्ल्ड विटिलिगो डे और इंटरनेशनल डे ऑफ सीफरर। फिर बात करते हैं 26 जून को international day against drug abuse and illicit trafficking, addressing drug challenges in health इसका थीम रहा। दूसरा था international day in support of victims of torture. 26 जून को दो इंपॉर्टेंट डे था। फिर बात करते हैं 27 जून के बारे में, एमएसएमई डे, सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यमी दिवस। तो MSME micro small medium enterprises day ये ऑब्जर्व किया जाता है सत्ताईस जून को। आपसे एक सवाल पूछते हैं, आप उसका जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Who is the current cabinet minister of MSME? अभी केंद्रीय मंत्री एमएसएमई सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम उद्यमी के मंत्री कौन है अभी at present? World allergy week की बात करें तो ये पाँच से ग्यारह जून को ऑब्जर्व किया गया इस बार। इसका थीम था breathe better the asthma and allergy connections.
नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस डे ये ऑब्जर्व किया गया 28 जून को। इंश्योरेंस अवेयरनेस डे 28 जून को। 29 जून की बात करें तो national statistics day very important, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, इसका थीम था डेटा फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। दूसरा था इंटरनेशनल डे ऑफ ट्रॉपिक्स, अंतर्राष्ट्रीय कटिबंध दिवस। तो 29 जून को ये दो इंपॉर्टेंट डे था। 30 जून को international United Nation international day of parliamentarism, संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय संसद दिवस, 30 जून को ये ऑब्जर्व किया गया। दूसरा था इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे, अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस। तो 30 जून को ये दो इंपॉर्टेंट डे थे, संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय संसद दिवस और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस। और first ever international day of countering hate speech, तो इस बार पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया संयुक्त राष्ट्र के द्वारा first ever international day of countering hate speech, इसके अगेंस्ट ये था 18 जून को। तो ये भी आप याद रखिए। तो 18 जून को यूनाइटेड नेशन का संयुक्त राष्ट्र का first ever international day of countering hate speech observe किया गया। This is first time. तो जो किसी साल first day international day observe किया जाता है या फिर नेशनल डे, तो उससे ज़्यादा संभावना बनती है कि वो सवाल एग्जाम में पूछा जाए। तो first ever international day of countering hate speech 18 जून को ऑब्जर्व किया गया। तो ये था जून का days and themes, दिवस विषय थीम का वीडियो, और बाकी के वीडियोस भी ज़रूर प्रोवाइड कराए जाएंगे। So thank you very much for watching the video.